Hello everyone, welcome to yummy recipes kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही जायकेदार kofta kebab की रेसिपी। इन kofta kebab को बनाना बेहद आसान है और खाने में तो ये बहुत ही मज़ेदार होते हैं। तो फिर चलिए इस आसान सी और मज़ेदार kofta kebab की रेसिपी को कैसे बनाते हैं देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये kofta kebab की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं। Kofta kebab बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे कीमा। तो मैंने यहाँ पर 500 ग्राम कीमा लिया है। इस कीमे को दो से तीन बार मशीन में निकलवाया है। ये एकदम फाइन कीमा है। कीमे को पहले हम अच्छे से वॉश कर लेंगे, उसके बाद एक छन्नी में डालकर रख देंगे, जिससे इसमें जितना भी पानी होगा वो निकल जाएगा। अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज। प्याज को कद्दूकस करके और फिर हाथ से निचोड़ कर या फिर एक छन्नी में डालकर इसका सारा पानी निकाल दीजिएगा। फिर प्याज को कीमे में ऐड कीजिएगा। पाँच से छः हरी मिर्च को fine chop करके इसमें डालेंगे। छः से सात लहसुन की कलियों को भी एकदम बारीक कट करके इसमें डालेंगे। एक टीस्पून zeera powder डालेंगे। एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून टिक्का मसाला इसमें डालेंगे। दो टीस्पून कुटा हुआ धनिया, एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। एक टीस्पून नमक ऐड करेंगे। अब हम इसमें बाइंडिंग के लिए बेसन ऐड करेंगे। तो दो टेबल स्पून बेसन डालना है। बेसन को पहले तवे पर भून लें, उसके बाद ही इसमें डालें। अब अच्छी तरह से इन सभी को मिलाएंगे। हमने इसमें जितने भी मसाले डाले हैं वो सभी कीमे में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। जितने अच्छे से आप कीमे को मिलाएंगे उतने ही अच्छे कोफ्ते बनकर तैयार होंगे और कोफ्ते टूटेंगे भी नहीं। इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें वन फोर टीस्पून मीठा सोडा ऐड करेंगे। मीठा सोडा डालने से कोफ्ते एकदम सॉफ्ट बनेंगे, हार्ड नहीं बनेंगे। अब देखिए कीमे को सोडा डालने के बाद फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए कवर करके रखेंगे ताकि हमने इसमें जितने भी मसाले डाले हैं उन मसालों का फ्लेवर कीमे में बहुत अंदर तक अच्छी तरह से रच बस जाए। तो इतनी देर में इसकी ग्रेवी के लिए अब हम एक मज़ेदार सी चटनी बनाएंगे। तो इसके लिए हम लेंगे ड्राई मैंगो। छः से सात मैंने यहाँ पर ड्राई मैंगो के पीस लिए हैं। इन्हें पहले एक से दो मिनट के लिए बॉईल कर लिया था, तो इसे इसमें ऐड कर देंगे। और चार से पाँच हम लेंगे साबुत लाल मिर्च, एक टीस्पून ज़ीरा ऐड कर देंगे। आधा कप अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे और इसकी बिल्कुल फाइन चटनी बनाकर तैयार कर लेंगे। अब देखिए इसे यहाँ पर बिल्कुल फाइन पीस लिया है, तो ये ग्रेवी का मसाला बनकर तैयार हो गया है। अब कीमे को 15 से 20 मिनट रखने के बाद अब हम इसके कोफ्ते बनाएंगे। तो हाथों पर पहले पानी लगा लेंगे ताकि कीमा जो है वो हाथों पर चिपके नहीं। अब हम इस कीमे का थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और उसकी इस तरह से बॉल बना लेंगे। तो कोफ्तों का साइज़ जो है आप अपनी पसंद से बना लीजिएगा, जैसा भी आप बनाना चाहें उस हिसाब से बना लीजिएगा, छोटा या बड़ा जो आपको पसंद हो वैसा आप बना लीजिएगा।
तो ये देखिए, ये kofta बनकर तैयार हो गया है। तो इसी तरह से हमें सारे कोफ्ते बना लेने हैं। अब देखिए, यहाँ पर सारे कोफ्ते बनकर तैयार हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो इन्हें फ्राई करने के लिए एक पैन में ऑयल गर्म करेंगे और ऑयल हल्का गर्म होने पर इन कोफ्तों को ऐड कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इन्हें चार से पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे। मैं इन कोफ्तों को शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। इन कोफ्तों को एक साइड से एक से दो मिनट फ्राई करने के बाद इनकी साइड चेंज करेंगे और दूसरी साइड से भी इन्हें एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे। तो टोटल जो टाइमिंग है इन कोफ्तों को फ्राई होने की चार से पाँच मिनट है। चार से पाँच मिनट में कोफ्ते अच्छी तरह से फ्राई हो जाते हैं। अब देखिए कोफ्ते जो हैं अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं तो हम इन्हें ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपने कोफ्ते की रेसिपी तो बहुत बनाई होंगी, एक बार इस कोफ्ते की रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार ये कोफ्ते बनकर तैयार होते हैं। अब हम यहाँ पर एक और पैन लेंगे और इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। तो ऑयल जो है मैं इसमें वही ऐड कर रही हूँ जिसमें मैंने कोफ्तों को फ्राई किया है। तो तीन बड़े चम्मच हम इसमें ऑयल ऐड कर देंगे और ऑयल जब हल्का सा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें ये मसाला ऐड कर देंगे जो कि हमने बना कर रखा था। अब हाई फ्लेम पर इस मसाले को एक से डेढ़ मिनट तक भून लेंगे। एक से डेढ़ मिनट इसे भूनने के बाद अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो वन फोर टी स्पून इसमें नमक ऐड करना है। नमक ज़्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि हमने कोफ्तों में भी नमक डाला है, तो नमक ध्यान से डालिएगा। इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे और एक से डेढ़ मिनट तक इसे और भूनेंगे। नमक डालकर एक से डेढ़ मिनट इसे भूनने के बाद अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें कोफ्ते ऐड कर देंगे। कोफ्ते डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि कोफ्तों पर मसालों की कोटिंग जो है अच्छी तरह से हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से रिंग्स में कट कर लिया है। प्याज को इसमें ऐड कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे पाँच से छः हरी मिर्च। हरी मिर्च को साबुत ही डालिएगा। इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब इसमें आधा टीस्पून चाट मसाला ऐड करेंगे, एक लेमन का जूस ऐड करेंगे और साथ ही थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर देंगे। तो ये देखिए हमारे kofta kebab बनकर तैयार है। एकदम चटपटे, स्पाइसी, ज़बरदस्त बने हैं ये कोफ्ते। जितने ये देखने में अच्छे लग रहे हैं, खाने में ये उससे भी ज़्यादा लजीज है। तो बहुत ही कम टाइम में बहुत ही लजीज आप ये कोफ्ते बनाकर तैयार कर सकते हैं। इन कोफ्तों को गर्मा गर्म सर्व करें तो आप इन्हें रोटी, नान या पराठा किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी ये खाने में लगते हैं। तो अब देखिए मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं ये कितने सॉफ्ट और जूसी बनकर तैयार हुए हैं। तो बहुत ही कम टाइम में बहुत ही मज़ेदार सी इस कोफ्ते की रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।